अच्छा बेटा देखो, अब हम इस चैप्टर का सेकंड फ़ेज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं और that is electrochemistry ठीक है? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम मजीद आगे जाएँ, आगे की बात को समझें और करें, उससे पहले ज़रूरी है कि हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के हवाले से कुछ बातों को बड़े ध्यान से समझें। तो what is सबसे पहले तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ब्रांच ऑफ़ केमिस्ट्री ठीक है? ब्रांच ऑफ़ केमिस्ट्री है, जिसके अंदर हम क्या स्टडी करते हैं? Study processes that produce electricity ऐसे प्रोसेसेस के बारे में पढ़ते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर दे, ठीक है? या फिर और प्रोसेसेस डन बाय इलेक्ट्रिसिटी दो बातें पढ़ते हैं कि या तो ऐसे प्रोसेसेस जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करा दें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर दें, या फिर ऐसे प्रोसेसेस बेटा जिसके होने पर इलेक्ट जो हो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से। यानी दो काम है, या तो कोई ऐसा, या तो का, कोई भी process by means of electricity हो जाए, या कोई भी आ, काम बाय मींस ऑफ़ इलेक्ट्रिसिटी हो। यानी कि कहना क्या चाह रहा हूँ मैं बेसिकली कहने का मकसद है दो बातें हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को अगर हम शॉर्ट हैंड में लिखना चाहें तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि केमिकल रिएक्शन केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है? और इसी से रिवर्स हो जाइए इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल रिएक्शन। यानी कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आप दो बातें पढ़ते हैं, ऐसे काम या ऐसे केमिकल रिएक्शंस के बारे में पढ़ते हैं कि जिनके होने के नतीजे में करंट प्रोड्यूस हो जाए, या फिर आप ऐसे प्रोसेसेस के बारे में पढ़ते हैं कि जिनको करवाने के लिए इलेक्ट्रिकल करंट की ज़रूरत पड़ जाए। यानी ऐसे रिएक्शंस जिनको कराने के लिए करंट की ज़रूरत पड़ जाए वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं, या ऐसे रिएक्शंस जिनके होने पर करंट आपको मिल जाए उन्हें आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं। क्लियर हो गई बात?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अच्छा अब देखो दो लफ्ज मैं भी आपके सामने और तारुफ करवाऊं। वन इज़ स्पॉन्टेनियस And second is non spontaneous. कोई मुझे बता सकता है स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस क्या होगा? Any idea, any guesses?
sir Spontaneous खुद ब खुद।
हम्म, सही है। Reaction which do not require any external energy source, मतलब कोई एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स जो है वो नहीं चाहिए प्रोसेस होने के लिए, उसे स्पॉन्टेनियस कहते हैं। Reaction which require external energy source, जो एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स रिक्वायर करे वो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है। ठीक है, जैसे कि कार्बन और ऑक्सीजन को मिलाकर हम कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। It is a non spontaneous reaction क्योंकि जब तक फ्लेम नहीं होगा ये रिएक्शन नहीं हो सकता। सही है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन वो होता है, बल्कि ये तो प्रिंसिपल फिजिकल केमिस्ट्री में चला जाएगा, ये एग्जांपल नहीं लेते जी। तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन वो होता है जिसमें आप बाहर से कोई एनर्जी प्रोवाइड करो, बाहर से आप खुद से कुछ ऐसा आ, खर्चा करो, कुछ ऐसी मेहनत करो कि जिसके नतीजे में रिएक्शन हो। जैसे यहाँ देखो, वो रिएक्शंस जो आ, वो काम, वो अमल जो केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करता है, ठीक है, यानी कि केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ये प्रोसेस कहलाते हैं बेटा स्पॉन्टेनियस, जो खुद से हो रहे होते हैं। आपने क्या करना है, आपने जस्ट उसका रिक्वायर सेटअप अरेंज करना है। तो जब आप रिक्वायर सेटअप अरेंज कर दोगे तो रिएक्शन ऑटोमेटिकली खुद होने लगेगा। अब इलेक्ट्रिकल एनर्जी से जो केमिकल रिएक्शन होता है तो वो होता है दरअसल आपके पास नॉन स्पॉन्टेनियस, यानी कि सेटअप आपने पूरा अरेंज कर दिया है फिर भी रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ। रिएक्शन दरअसल स्टार्ट कब होगा? रिएक्शन स्टार्ट तब होगा जब आप करंट पास करना शुरू करोगे। जब आप करंट पास करना शुरू करोगे तो रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा और रिएक्शन फर्दर आगे प्रोसीड करेगा। क्लियर हो रही है बात मेरी?
जी सर।
Yes sir.
तो ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का introduction था। अभी जो हमारा चैप्टर है इसमें हम आ, दोनों तरह की यानी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी पढ़ेंगे और इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल रिएक्शन यानी कि नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस को भी थोड़ा बहुत पढ़ते रहेंगे। तो दोनों ही बातें पढ़नी है। इसमें अगर कोई सवाल है तो पूछ लीजिए, वरना स्क्रीनशॉट लें, देन मैं आगे चलूंगा। आगे चलूं?
Yes sir.
जी sir.
Yes sir.
ठीक है, तो अब आ जाते हैं हम अपने डेफिनेशंस और प्रोसेसेस की जानिब। तो हम क्या पढ़ने जा रहे हैं बेटा? हम पढ़ने जा रहे हैं Electrolysis. और Electrolysis क्या है? Movement of cations and anions. Cations क्या होते हैं बेटा? कैटाइंस वो होते हैं जो कैथोड की तरफ मूव करते हैं, यानी कि पॉजिटिव चार्ज आइंस। और एनाइंस क्या होते हैं? Negative ions.
Negative.
तो एक ऐसा प्रोसेस जिसमें पॉजिटिव आइंस और नेगेटिव आइंस मूव करें, कहां मूव करें? अपने अपने इलेक्ट्रोड की जानिब, under the influence of electric current, यानी जिस पर इलेक्ट्रिक करंट का इन्फ्लुएंस हो, यानी जिस पर इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक करंट जो है वो सादिर हो रहा हो, अप्लाई हो रहा हो, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट का जहां पर इन्फ्लुएंस हो उसको हम क्या कहते हैं? उसको, अच्छा ये केमिकल रिएक्शन कहाँ होते हैं? ये केमिकल रिएक्शन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल्स में होते हैं, उसे हम कहते हैं Electrolysis. जैसे कि ये हमारे पास एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, इसमें एक ये कैथोड लगा है, दूसरा ये एनोड लगा है, ठीक है। अब जो इसमें एक बैटरी से जुड़े हुए हैं, ये नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल। अब यहाँ पर कुछ पॉजिटिव आइंस होंगे, कुछ नेगेटिव आइंस होंगे। ए पॉजिटिव बी नेगेटिव मान लेते हैं, ए पॉजिटिव बी नेगेटिव। तो अब जब हम करंट पास करेंगे तो जो ये ए पॉजिटिव्स हैं ये मूव करेंगे इस तरफ, और ये जो बी नेगेटिव हैं ये मूव करेंगे इस तरफ। इस पूरे अमल को हम कहते हैं Electrolysis. क्लियर हुआ बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो जरा आगे चलते हैं। अच्छा जी, अब एक इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस मैंने आपके सामने लिख दिया है यहाँ पर, मतलब आपके सामने आ गया है। अब जरा इसको समझिएगा कि किस तरीके से हम इस प्रोसेस को करा रहे हैं। देखें, हमने एक बीकर लिया, उस बीकर में एक इलेक्ट्रोलाइट डाला। अच्छा, इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, किसी को पता है? What is electrolyte?
Sir वो Solution.
हाँ सही है, आयोनाइज्ड Solution होता है ये। आयोनाइज्ड Solution यानी इसमें पॉजिटिव नेगेटिव आयंस मौजूद होते हैं। That conducts electricity ये एक आयोनाइज आयोनाइज्ड Solution होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। ठीक है? अच्छा आ, कोई सवाल इसमें?
No sir.
No sir.
अच्छा अब आयोनाइज करने के किसी भी Solution को हमारे पास दो तरीके होते हैं। जैसे ए बी हमारे पास एक कंपाउंड है और ये सॉलिड स्टेट में है। इसको आयोनाइज करने के दो तरीके हैं। एक, इसे आप वाटर में डिसॉल्व कर दें, A positive and B negative. दूसरा, आप इसे मेल्ट कर दें तो ए पॉजिटिव और बी नेगेटिव। मतलब दो तरीके हैं, ए पॉजिटिव बी नेगेटिव, जिसमें आप इसको डिसॉल्व कर दें और या इसको सॉलिड को मेल्ट कर दें ए पॉजिटिव बी नेगेटिव, तो ये दो सूरतों में आयंस बन जाते हैं। अच्छा, याद रहे जब भी आयन बनेगा, चाहे वो पानी में डाल के आप आयन बनाओ या मेल्ट करके आयन बनाओ, वो हमेशा लिक्विड स्टेट में होगा। ठीक है। और Electrolysis के इस प्रोसेस में दरअसल आयंस जो है ना, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस, वो क्या हो रहे होते हैं, वो न्यूट्रल हो रहे होते हैं। ठीक है, by means of chemical reactions वो न्यूट्रल हो रहे होते हैं। ये सारी बेसिक बातें समझ में आ गई बेटा, इसमें कोई सवाल तो नहीं?
No sir.
No sir.
अच्छा गुड। अब देखो यहाँ पर क्या है, मैंने एक Solution लिया कॉपर क्लोराइड का। सबसे पहले इस कॉपर क्लोराइड को मैंने आयोनाइज करना है, Solution बनाना है। कॉपर क्लोराइड सॉलिड होता है, आयोनाइज करने के दो तरीके, पानी में डालकर डिसॉल्व कर लो या मेल्ट कर लो। तो मैंने यहाँ पर इसे पानी में डालकर Solution बना लिया। मैं पानी में डालकर इसका Solution बनाया तो ये बन गया सी you positive to और सी एल नेगेटिव टू। ठीक है, कॉपर क्लोराइड का मैंने ये Solution बना लिया। ठीक है, अब वो Solution बनाने के बाद जब ये आयंस में कन्वर्ट हो गए तो मैंने इस Solution को उठाकर इस बीकर में डाल दिया। ये भर गया Solution. अब देखो कॉपर के पॉजिटिव आयंस नजर आ रहे हैं और क्लोराइड के लिक्विड आयंस भी नजर आ रहे हैं। क्लियर है ना?
Yes sir.
अच्छा, इसमें दो मेटल की स्ट्रिप्स लगाई और इन दोनों मेटल की स्ट्रिप्स को वायर के जरिए बैटरी से जोड़ दिया। ये रही बैटरी। ठीक है, अब मैंने क्या किया, अब मैंने बटन को ऑन किया और करंट पास करना शुरू किया। जैसे ही करंट पास करना शुरू किया तो ये वाला जो इलेक्ट्रोड था, चूंकि ये बैटरी के बेटा नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ था, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, और ये वाला जो इलेक्ट्रोड था बेटा, चूंकि ये बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ था, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। ठीक है, अब जब आपने करंट पास करना शुरू किया तो नेगेटिव और यहाँ पॉजिटिव।
अब जब आपने करंट को इसमें पास किया तो इलेक्ट्रोड पर नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से जो यहाँ पर अब दो तरह के रिएक्शंस होंगे। एक एनोड रिएक्शन कहलाएगा और हमेशा याद रखना एनोड रिएक्शन पहले होता है, कैथोड बाद में होता है। दूसरा कैथोड रिएक्शन होगा। अब एनोड रिएक्शन में क्या होगा? एनोड पॉजिटिवली चार्ज होता है, यानी कि यहाँ पर रिएक्शन पहले होगा। तो जो नेगेटिव आयन है ना, क्लोरीन, वो मूव करेगा इस इलेक्ट्रोड की जानिब। अब Cl नेगेटिव आयन जो है, ये एनोड पर आकर नेगेटिव आयन होने का मतलब ये कि इसके अंदर इलेक्ट्रॉन थोड़े ज़्यादा हैं। जितनी इसकी औकात है उससे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इसके अंदर भरे हुए हैं। तो औकात से ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन होंगे ना, ये वो अपने अंदर से रिलीज़ कर देगा। अच्छा क्लोरीन जब आयन था ना बेटा तो ये लिक्विड स्टेट में था। जैसे ये न्यूट्रल होगा, ये अपनी नेचुरल स्टेट में वापस आ जाएगा। इसकी नेचुरल स्टेट क्या है क्लोरीन की? नेचुरल स्टेट है बेटा, क्लोरीन कुदरती तौर पर गैसियस स्टेट में पाया जाता है। तो क्लोरीन गैस बन जाएगा। समझ गए बेटा ये वाली बात?
Yes sir.
सर वो आपने इलेक्ट्रॉन की बात जो की है ना वो समझ नहीं आई सही से।
एक बार और बता
इलेक्ट्रॉन के बाद क्या बेटा दोबारा बताओ।
सर आप कह रहे थे ना कि मतलब औकात से ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो मतलब निकल जाएँगे इससे मुराद क्या है?
हम्म। देखो, इससे मुराद ये है कि Solution में दो आयंस है ना, पॉजिटिव और नेगेटिव, सही है? तो जब करंट पास करोगे तो पॉजिटिव आयन मूव करेगा नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर और नेगेटिव आयन मूव करेगा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड। अब जो नेगेटिव आयन होगा, नेगेटिव आयन का मतलब होता है उसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, जितनी उसकी सकत है रखने की, उससे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें। तो जब ये आयंस ट्रेवल करेंगे ना तो जो नेगेटिवली चार्ज आयन होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन की ज्यादती होती है उसमें इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, और पॉजिटिव आयन जिसमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है उसमें इलेक्ट्रॉन बढ़ जाते हैं। मैंने अभी देखो यहाँ पे क्या बताया था कि आयंस क्या होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। तो अगर नेगेटिव आयन को न्यूट्रल करना चाहूँ तो मुझे नेगेटिव चार्ज को खत्म करना पड़ेगा ना।
Yes sir.
तो नेगेटिव चार्ज खत्म कैसे होगा, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल दो,
Yes sir. सही है।
ठीक। तो वही हुआ कि क्लोरीन का जो नेगेटिव आयन था उसने अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन लूज किया और वो न्यूट्रल हो गया। ये अच्छा जब न्यूट्रल हुआ तो ये गैसियस फॉर्म में आ गया जो इसकी नेचुरल फॉर्म है। अब हमें एक बात पता है कि क्लोरीन एक डायटोमिक फॉर्म में रहने वाली गैस है, Cl2 होता है। तो दो क्लोरीन के एटम्स एक साथ आने के लिए हमने दो आयंस ले लिए, एक आयन में से एक इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हो रहा है तो दो आयंस में से दो इलेक्ट्रॉन रिलीज़ होंगे। ये सिंपल इक्वेशन की बैलेंसिंग है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। वही बात है, जस्ट मैंने एक की जगह दो क्लोरीन ले लिए। क्लियर हुई ये वाली बात?
Yes sir.
कोई और कोई सवाल बेटा किसी को भी?
No sir.
अच्छा अब देखो ये जो दो इलेक्ट जी बेटा,
Sir? सर एक सवाल करना था कि आप कह रहे थे कि ज़ाहिर है मतलब लिक्विफाई करने के दो तरीके एक तो मेल्ट करने का और एक पानी में मिलाने का। तो मतलब सर आइंस पे फर्क पड़ता है तादाद पे उनकी कि मेल्ट पे और वाटर में मिलाने से कि ज़्यादा किसमें होते हैं?
बेटा देखो, जितने मॉलिक्यूल्स होंगे उतने आयंस बनेंगे। हाँ मेल्ट करने पर वही बात है, आपको कंडीशन मेंटेन करके रखनी पड़ेगी। अगर कंडीशन आप मेंटेन करके नहीं रख पा रहे तो आयंस कम ज़्यादा होते रहते। मतलब अगर मिसाल के तौर पे हंड्रेड पे कोई चीज बॉईल हो रही है तो आपको हंड्रेड ही रखना पड़ेगा टेम्परेचर।
अच्छा sir okay.
अगर हंड्रेड से नीचे होगा तो वो वापस रिकम्बाइन हो जाएँगे। अगर आयोनाइज होने के लिए सौ मिलीलीटर पानी चाहिए, निन्यानवे होगा तो वो कम हो जाएगा।
Okay sir.
इस तरीके से रहता है, यानी कि कंडीशन मेंटेन करके रखनी पड़ती है। ठीक है।
Okay sir.
अच्छा, अब क्या होगा, देखो कैथोड एनोड पर जो दो इलेक्ट्रॉन क्लोरीन ने रिलीज किए, ये दो electrons by means of external circuit travel करके आए कहां पर, कैथोड पर। अब कैथोड पर इलेक्ट्रॉन की हो गई ज्यादती, तो जो पॉजिटिव आयन होगा जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन की कमी थी वो मूव करेगा कैथोड की जानिब और वो जाकर उन्हीं दोनों इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेगा जो क्लोरीन से निकल कर आए हैं, और एक्सेप्ट करके वो न्यूट्रल हो जाएगा। पॉजिटिव साइन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की कमी, नेगेटिव साइन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की ज्यादती। देखो जब आयंस थे तो ये लिक्विड स्टेट में था, कॉपर जब न्यूट्रल होता है तो वो सॉलिड हो जाता है। सही है, क्लियर हो गई ये वाली बात?
Yes sir.
अच्छा, किसी भी न्यूट्रल, अगर कोई गैस बनती है ना इस प्रोसेस के दौरान, तो हम उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल करते हैं गैस लिबरेट हो रही है, क्योंकि गैस वहां रुकती नहीं है, न्यूट्रल होगी, न्यूट्रल होकर हवा में उड़ जाएगी। ठीक है। और अगर कोई चीज सॉलिड बनती है ना तो वो इलेक्ट्रोड पर चिपक जाती है, क्योंकि वो कहाँ जाएगा अगर न्यूट्रल होकर वो न्यूट्रल हो रहा है, तो हम उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि ये डिपॉजिट हो रहा है। समझ गए बात?
Yes sir.
जी।
Yes sir.
कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन?
No sir. No sir.
Screenshot ले लीजिएगा बेटा।
ले लिया सर।
यार इनकी सुन सुन।